हालो दोस्तो नमस्कार में हुलूलू आप देख रहे मेरे टेक्निकल चैनल पंडा ट्रेमेकर देख सकते दोस्तो ये एको वह रहा होँचे हमारा कंपणी को मिला है दो तीन मैना हो गया कि लेकिन आज हमारा बारी हटाय काम करने का और हमको आज काम मिला है तो आर्थिंग का जो कॉलम आर्थिंग का काम मिला है वह पहले डाला गया था कोई-कोई जागा में छूट गया है जिसके वज़र से फिर दुबारा हमको ये तकरिवान 25000 स्कूर मीटर का साइड है ये वह रहा हुसे देख सकते हैं कोई good done for done बनेगा चाहिए तो इसमें ज्यादा तरो हमारा कुछ लगा सकते जो की finishing नहीं दीखेगा इसके लिए हम क्या करते कि यह जो सरीया है रोड है उसमें लेकर यह आर्थिंग कनेक्ट कर लेते हैं अब इसे सब भी जागा ज्यादा तरो छुट गया है देखा देते हैं यह यह भी जेख सकते हैं छुट गया है इसके लिए क्या करते हैं हम यह सरीया जो है यह वापस में कनेक्ट है पूरा एक कलम के साथ है इसके लिए इधर हम अर्थिंग देते हैं अधर जो हो गया हम थोड़ा दिखा देते आपको इधर देख सकते हैं अधर सर्या में हम लेगे ओल्डिंग कर देते हैं बाहर का कंडिशन कुछ है पूरा किच्चड किच्ड हो गया है यह साथ बाद में कंक्रीड किया जाएगा झाल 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 तो दोस्तों इसका बाहर का भीव हम जाने का टाई में आपको दिखा देंगे यह कितना बड़ा है या कैसा दिखता है यह दिखेगा यह अंधर का नजारा कुछ इस तरह है झाल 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 तो दोस्तों इसी तरह से आज का काम हमारा खतम हुआ और आगे में देखते किस दिन हमारा काम मतलब निकलता है क्योंकि यह ज्यादा तरह सीबिल का वार्क खतम नहीं हुआ इसलिए हमारा काम भी स्टार्ट नहीं हो पा रहा है ठीक से और स्टोर के लिए भी जागा नहीं दिया अब सामन फामन भी नहीं है ठीक से आज कुछ थोड़ा बहुत तूल्स लेक आयते हमारा जो इंजीनियर है बड़ा इंजीनियर है यहां का उसी से और दूसरा जो भेंटर लोक आते उनसे कुछ मायन के तूल्स उसमें थोड़ा सा फ्लाट हम वोल्डिंग कर लिया और ठीक दोस्तों ए Bardzo का ना जा रहा है देखें को ठीक से दे रहा है नहीं मालूम नहीं हो रहे हैry झाल